नमस्कार, आज है 20 मार्च सन 2024। दोस्तों, Ajayastromoneyguru देश का पहला चैनल जो 42 commodities 5 मार्केट पर लगातार अपडेट और विश्लेषण आप तक प्रस्तुत करता है। आपको याद होगा हमने चौवालीसवें रबी तिलहन सम्मेलन में जो कि गुरुग्राम में 16-17 मार्च को आयोजित हुआ था, उसमें सरसों के ऊपर अपना वक्तव्य दिया था, वो आपको सही होता नजर आ रहा है। दोस्तों, हमारा चौवालीसवां रबी ऑयल सीड कॉन्फ्रेंस की का पूरा शो का वीडियो हमारे चैनल पर है, उसको देखना बिल्कुल ना भूलें। जानिए अब कल 19 मार्च को तेल बाजार में क्या गतिविधियां रहीं। दोस्तों, सबसे पहले तो हम मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों तेल की बात कर, कर रहे हैं कि मांग में कमजोर होने और नई फसल की आवक लगातार बढ़ने से सरसों के तेल में गिरावट देखी गई। जयपुर यानी राजस्थान की राजधानी जयपुर में कच्ची घानी का तेल निचले स्तरों से सात रुपये बढ़कर एक हज़ार बासठ रुपये पहुंच गया था और ऊपरी स्तरों पर डिमांड कम होने और से तेलों में कमजोरी का जो दौर शुरू हुआ है उसके अंदर जयपुर में कच्ची घानी का तेल लगभग डेढ़ रुपये गिरकर एक हज़ार इकतीस रुपये पर ट्रेड होने के समाचार मिले हैं। आने वाले दिनों के अंदर इसमें कुछ और गिरावट की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। अब हम बात कर लेते हैं सनफ्लावर ऑयल यानी सूरजमुखी तेल। सूरजमुखी तेल में भी लगभग एक रुपये की गिरावट देखी गई है। गौरतलब है कि 18 मार्च को सूर्य सूरजमुखी तेल का कुल स्टॉक एक दशमलव तीन दो लाख टन का बताया गया है। वहीं 23 मार्च तक एक जहाज तेईस हजार सात सौ पचास टन सूरजमुखी तेल लेकर कांडला पोर्ट पर पहुंचने के समाचार भी मिलने की संभावना है। गौरतलब है कि ऊपरी स्तरों पर डिमांड कमजोर पड़ने से सनफ्लावर तेल के अंदर कुछ गिरावट की उम्मीद लगाई जा रही है और कल इसमें एक रुपये प्रति किलो की गिरावट दर्ज हो गई है। गौरतलब है कि पोर्ट पर सोया तेल की कमजोर सप्लाई के चलते पिछले दो सप्ताह से सूरजमुखी तेल की डिमांड अच्छी रही थी और उसके भाव भी तेज रहे थे। गौरतलब है कि हमने आपको मार्च महीने के अंदर खाद्य तेलों में तेजी का जो अग्रिम अनुमान दिया था वो सत्य साबित हुआ है और सनफ्लावर, पाम, सोया और सरसों के तेल में शानदार वृद्धि दर्ज हुई है। अब क्या ये वृद्धि जारी रहेगी या फिर इसमें आ सकती है गिरावट? विशेष रिसर्च रिपोर्ट के लिए आप संपर्क भी कर सकते हैं, नंबर स्क्रीन पे दिया गया है। दूसरी ओर राइस ब्रान तेल का भी के भाव पर भी खाद्य तेलों की कमजोरी और तेजी का असर सबसे पहले पड़ता है। ऊपरी स्तरों पर खाद्य तेलों में गिरावट का असर राइस ब्रान तेल पे पड़ रहा है और जहां तक कोलकाता मार्केट में राइस ब्रान तेल के भाव नौ सौ रुपये प्रति 10 किलो पहुंचने के बाद डिमांड अब कमजोर बताई जा रही है। अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में खाद्य तेलों में मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है, जिस निचले स्तर पर एक तरफा बारह रुपए किलो की तेजी के बाद अब तेजी पर विराम लग रहा है और व्यापारी अब नई खरीदारी सीमित रखे हुए हैं और अपने हाथ में जो स्टॉक है यानी उसी स्टॉक के ऊपर आप ट्रेडिंग अधिक करने में रुचि दिखा रहे हैं। दोस्तों दोस्तों ये था राइस ब्रान, मस्टर्ड और सनफ्लावर तेल का विश्लेषण पिछले दिन का। दोस्तों लगातार चैनल पे बने रहिए। All the very best, good luck, happy trading.